नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel study today with Biplab में। आज की इस वीडियो में हम maths के कुछ Subjective प्रश्नों को हल करेंगे। यह वीडियो class 8 के स्टूडेंट्स के लिए है और इस वीडियो के अंदर जितने भी क्वेश्चंस बताया जाएगा सारे के सारे क्वेश्चंस एग्जाम के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो को कंप्लीट देखना, वीडियो को लाइक करना, सभी दोस्तों में शेयर करना। अगर आप objective देखना चाहते हैं तो आपको प्लेलिस्ट जाना पड़ेगा, प्लेलिस्ट में आपको बहुत सारी वीडियोस मिल जाएगा, ठीक है, सभी को देख लेना, या तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक मिल जाएगा, देख लेना, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला जो प्रश्न यहाँ पर दिया हुआ है कि निम्नलिखित के गुणात्मक प्रतिलोम ज्ञात कीजिए। गुणात्मक प्रतिलोम ज्ञात कीजिए। यहाँ पर आपको क्या करना है, गुणात्मक प्रतिलोम लिखना है, ठीक है। पहला जो प्रश्न यहाँ पर दिया हुआ है क में माइनस तेरह, देखिए माइनस तेरह का आपको गुणात्मक प्रतिलोम लिखना है। गुणात्मक प्रतिलोम, देखिए गुणात्मक प्रतिलोम क्या होता है, इसका आपको उल्टा लिखना है। जैसे कि माइनस तेरह है, माइनस तेरह को हम इस प्रकार से लिख सकते हैं माइनस तेरह बटा एक, ठीक है। तो यहाँ पर जो नीचे एक लिखा हुआ है, यहाँ पर ऊपर में एक लिखेंगे और तेरह जो ऊपर में दिया हुआ है आपको यहाँ पर नीचे लिख देना है। ये हो जाएगा आपका गुणात्मक प्रतिलोम। और माइनस का जो चिन्ह दिया हुआ है इसको आपको हमेशा ऊपर में ही रखना है। ये हो जाएगा आपका गुणात्मक प्रतिलोम यानी कि व्युत्क्रम। बहुत ही आसान है, आपको उल्टा लिख देना है। नीचे जो हर रहेगा हर को अंश की जगह लिख देना है और अंश में जो रहेगा आपको हर की जगह लिख देना है, ठीक है। नेक्स्ट दिया हुआ है ख में दिया हुआ है यहाँ पर माइनस तेरह बट्टा उन्नीस, माइनस तेरह बट्टा उन्नीस दिया हुआ है, इसका आपको गुणात्मक प्रतिलोम लिखना है, ठीक है। यहाँ पर देखिए नीचे उन्नीस है, उन्नीस आपको ऊपर में लिखना है और ऊपर में तेरह दिया हुआ है आपको नीचे लिखना है और माइनस को आपको ऊपर में लिख देना है, ठीक है। माइनस का अगर चिन्ह रहता है तो आपको हमेशा ऊपर में ही रख देना है, ठीक है। ये हो जाएगा आपका गुणात्मक प्रतिलोम। नेक्स्ट जो ग में दिया हुआ है आपका यहाँ पर एक बटा पाँच, एक बटा पाँच का गुणात्मक प्रतिलोम आपको लिखना है। ये क्वेश्चन एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एक बटा पाँच है तो पाँच आपको लिखना है और नीचे आपको एक लिख देना है। देखिए एक नीचे लिखने से भी चलेगा, नहीं लिखने से भी चलेगा, डायरेक्ट आप पाँच भी लिख सकते हो, ठीक है, क्योंकि एक को नीचे नहीं लिखा जाता है, ठीक है। तो ये हो गया आपका पहला प्रश्न का उत्तर, पहला प्रश्न हो गया। नेक्स्ट जो प्रश्न यहाँ पर दिया हुआ है देख सकते हो, प्रश्न संख्या दो में दिया हुआ है कि माइनस दो से बड़ी पांच परिमेय संख्याएं लिखिए। माइनस दो से बड़ी पांच परिमेय संख्याएं आपको लिखना है, तो माइनस दो से बड़ी हो जाएगा माइनस वन, जीरो हो जाएगा, प्लस वन हो जाएगा, प्लस टू हो जाएगा, प्लस थ्री हो जाएगा। ये हो गया हमारा पांच परिमेय संख्याएं, ठीक है। माइनस दो से बड़ी पांच परिमेय संख्या। अगर हम संख्या रेखा को देखेंगे, देखिए मैं यहाँ पर संख्या रेखा बना देता हूँ, ये हमारा उत्तर हो गया। जैसे कि ये जीरो है, दाएं तरफ हम धनात्मक संख्या लिखते हैं, जैसे कि एक, दो, तीन, चार, इस तरह से लिखते हैं। और बाएं तरफ हम ऋणात्मक संख्या लिखते हैं, जैसे कि minus one, minus two, minus three. तो माइनस दो से बड़ी, देख सकते हो माइनस दो से बड़ी माइनस वन है, जीरो है, वन है, टू है, थ्री है, ठीक है। अगर छोटी बोलेगा तो आपको बाएं तरफ लिखना है, माइनस दो से छोटी माइनस तीन हो जाएगा, फिर माइनस चार हो जाएगा, इस तरह से आपको लिखना है, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है, छः बटा तेरह को माइनस सात बटा सोलह के व्युत्क्रम से गुना कीजिए। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, छः बटा तेरह को माइनस सात बटा सोलह के व्युत्क्रम से गुना करना है। तो पहले आपको लिखना है छः बटा तेरह, फिर आपको गुना करना है इसके व्युत्क्रम से, इसके व्युत्क्रम सात बटा सोलह है तो यहाँ पर देखिए नीचे सोलह दिया हुआ है तो आपको ऊपर में सोलह लिखना है और ऊपर में सात है आपको नीचे सात लिख देना है। ये हो गया व्युत्क्रम, यानी कि गुणात्मक प्रतिलोम जिसे हम कहते हैं, ठीक है। उल्टा आपको लिख देना है, सात बटा सोलह है, सोलह बटा सात आपको लिख देना है और माइनस का जो चिन्ह है ऊपर में है आपको ऊपर में ही रहेगा, आपको यहाँ पर नीचे लिखने का जरूरत नहीं है। फिर आपको क्या करना है, गुना करना है। तो गुना करने से क्या होता है, अंश अंश के साथ गुना होता है और हर हर के साथ गुना होता है। छः के साथ माइनस सोलह को गुना करेंगे और तेरह के साथ सात को गुना करेंगे और तेरह सत्ते हो जाएगा आपका इक्यानवे। तो ये हो गया आपका उत्तर। इस तरह से आप जो है इस प्रश्न को हल कर सकते हो। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर। चलिए देखिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है कि निम्नलिखित आकृतियों में x का मान ज्ञात कीजिए। निम्नलिखित आकृतियों में x का मान ज्ञात कीजिए। यहाँ पर दो आकृति दिया हुआ है, ठीक है। यहाँ पर आपको x का मान निकालना है। जैसे कि यहाँ पर एक त्रिभुज है, देख सकते हो तीन भुजाओं वाला बहुभुज है और यहाँ पर बाहर के कोण दिया हुआ है 125 डिग्री, 125 डिग्री और यहाँ पर x लिखा हुआ है, यानी कि x का मान आपको निकालना है। देखिए किसी भी बहुभुज के, ठीक है, बाहर के जितने भी कोण हो सभी कोणों का योगफल 360 डिग्री होता है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, देखिए आपको क्या करना है, आपको इन सभी बाहर के जितने भी कोण है सभी को आपको जोड़ना है। जैसे कि यहाँ पर 125 डिग्री है, 125 डिग्री लिखना है, यहाँ पर 125 डिग्री है और यहाँ पर x है, x का यहाँ पर वैल्यू आपको निकालना है। तीनों को जोड़ने से 360 डिग्री ही होगा, ठीक है, किसी भी बहुभुज की। तो 125 और 125 को जोड़ करेंगे तो 250 हो जाएगा हमारा, और ये हमारा है x कोण, कोण x, ठीक है, फिर आपको क्या करना है, आपको x का मान निकालना है। देखिए 250 यहाँ पर जोड़ है x के साथ, तो 250 को क्या करेंगे, 360 में से माइनस कर देंगे। ठीक है, यहाँ पर कौन x लिखेंगे, बराबर का चिन्ह लगाएंगे, 360 डिग्री लिखेंगे और यहाँ पर 250 जो है यहाँ पर दाएं तरफ ले आएंगे, बराबर के दाएं तरफ, तो हमारा ये माइनस हो जाएगा। ठीक है, फिर x का मान यहाँ पर निकल के आ गया 110 डिग्री, ये हमारा हो गया उत्तर। ठीक है, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा 125 और 125 और यहाँ पर 110, तीनों को ऐड करने से हमारा 360 डिग्री बन रहा है। ठीक है, इस तरह से आपको निकालना है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है 110 डिग्री दिया हुआ है यहाँ पर, ये हमारा चार भुजाओं वाला बहुभुज है, यहाँ पर 75 डिग्री है, यहाँ पर 60 डिग्री है, यहाँ पर एक्स है। तो बाहर के जितने भी कोण है सभी को हम जोड़ेंगे, सभी को जोड़ने से हमारा 360 डिग्री ही बनेगा। ठीक है, तो चलिए जोड़ते हैं, जोड़ने से आपको उत्तर मिल जाएगा। दिया हुआ है 110 डिग्री, 75 डिग्री, 60 डिग्री और एक्स, सभी का योगफल जो है 360 डिग्री होगा। 110, 75 और 60 तीनों को जोड़ते हैं तो हमारा बन जाएगा 245 डिग्री बन जाएगा। ठीक है, 245 डिग्री हमारा बन जाएगा। फिर हमारा है कोण एक्स, कोण एक्स को रखेंगे यहाँ पर बराबर 360 डिग्री लिखेंगे। फिर क्या करेंगे, x का मान निकालना है, x लिखेंगे, बराबर की जगह बराबर लिखेंगे, 360 की जगह 360 लिखेंगे। ये जो 245 है हमारा, ये 245 को हम यहाँ से माइनस कर देंगे 360 में से। ठीक है, बराबर के दाएं तरफ ले आएंगे 245 को, तो हमारा माइनस हो जाएगा यहाँ पर, क्योंकि प्लस में है। x का मान यहाँ पर निकल के आ गया 115 डिग्री। ठीक है, 115 डिग्री निकल के आ गया। ठीक है, इस तरह से आप जो है इन प्रश्नों को हल कर सकते हो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। चलिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है कि निम्नलिखित का योग ज्ञात कीजिए। आपको योग ज्ञात करना है। पहला जो प्रश्न यहाँ पर दिया हुआ है A B minus B C, comma लगा हुआ है, फिर B C minus C A, फिर कॉमा लगा हुआ है C A minus A B. तो आपको क्या करना है, लिखना है A B minus B C, comma की जगह आपको जोड़ का चिन्ह लगाना है, B C minus C A, फिर कॉमा है, फिर यहाँ पर आपको जोड़ का चिन्ह लगाना है C A minus A B, फिर आपको सजाना है। देखिए यहाँ पर ए बी दिया हुआ है, यहाँ पर ए बी है, ये माइनस में है, तो आपको लिखना है माइनस ए बी। फिर आपको बी सी लिखना है, बी सी यहाँ पर भी एक बी सी है, बी सी लिखना है, और सी ए है माइनस सी ए, फिर प्लस सी ए। आपको इस तरह से सजा लेना है, समान पदों को सजा लेना है। देख सकते हो A B A B, B C B C, C A C A. देखिए प्लस ए बी है और माइनस ए बी, माइनस करेंगे तो जीरो आएगा, इसलिए हम इसे काट भी सकते हैं। Minus B C plus B C, इसको भी हम काट सकते हैं, एक प्लस में है एक माइनस में है।
यहाँ पर भी देख सकते हो plus C A minus C A, इसको भी हम काट सकते हैं, तो इसका उत्तर हमारा जीरो निकल के आएगा। यानी कि देखिए ये सभी कट गया, plus A B minus A B plus B C minus minus B C plus B C minus C A और प्लस सी ए, तो इसका उत्तर जो है हमारा जीरो निकल के आएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है देख सकते हो, प्रश्न संख्या दो में दिया हुआ है कि ए माइनस बी जोड़ ए बी, फिर कॉमा है बी माइनस सी जोड़ बी सी, फिर कॉमा है सी माइनस ए जोड़ ए सी। तो आपको क्या करना है, ए माइनस बी जोड़ ए बी लिख देना है, कॉमा की जगह आपको जोड़ का चिन्ह लगाना है, B minus C plus B C लिखना है, फिर कॉमा है, फिर जोड़ का चिन्ह लगाना है, C minus A plus A C, जो भी है आपको सेम उतार लेना है। उतारने के बाद आपको सजाना है, जैसे कि यहाँ पर ए दिया हुआ है और कहीं पर ए है, यहाँ पर है, आपको लिखना है, और कहीं पर ए नहीं है छोड़ देते हैं। फिर माइनस बी है, माइनस बी को लिखते हैं, यहाँ पर एक बी है प्लस बी लिखते हैं, और कहीं पर नहीं है। फिर ए बी है और कहीं पर ए बी है, नहीं है ए बी छोड़ देते हैं। सी को हम यहाँ पर छोड़ दिए, सी लिखना था यहाँ पर, चलिए ए बी को बाद में लिखते हैं, ए बी सी को लिख देते हैं, माइनस सी है और माइनस सी प्लस सी इसको लिख देते हैं। फिर देखते हैं यहाँ पर प्लस ए बी है, ए बी लिखते हैं, और कहीं पर ए बी नहीं है, बी सी एक गो है, बी सी को लिखते हैं, ए सी एक गो है, ए सी को लिखते हैं। ठीक है, लिखने के बाद देखिए प्लस ए और माइनस ए इसको काटेंगे, माइनस बी प्लस बी इसको काटेंगे, माइनस सी प्लस सी इसको काटेंगे। ठीक है, ये हमारा सिंगल सिंगल दिया हुआ है, ए बी जोड़ बी सी जोड़ ए सी, ये हमारा उत्तर निकल के आ गया। इस तरह से आप जो है इन प्रश्नों को हल कर सकते हो। तो वीडियो को कैसा लगा कमेंट्स करके जरूर बताना। वीडियो को अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर देना, सभी दोस्तों में शेयर कर देना। इस तरह के वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।